नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम शेफ धीरज है। उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। एक बार फिर से मैं लेके आ गया हूँ Hospitality क्विज और ये वीक पाँच है। आप लोगों का ढेर सारा प्यार मेरी Hospitality क्विज़ को मिल रहा है, मेरी CULINARY क्विज़ को मिल रहा है, तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग हो, आपके अंदर सीखने और सिखाने की इच्छाएँ बहुत ज़्यादा है। तो हमेशा की तरह मैं लगभग आठ क्वेश्चंस आपके लिए लेके आया हूँ और आपको लगभग छः क्वेश्चंस का आंसर देना है। और यहाँ पे जिसके भी आंसर्स बिल्कुल सही होते हैं मैं उसका स्क्रीनशॉट खींच के अपने Instagram पे भी लगा देता हूँ उसकी फ़ोटोज़ में। अगर आपने मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो वहाँ भी फॉलो कीजिएगा। आप मुझे वहाँ पे भी जाके अपने जो आंसर्स के मैसेज कर सकते हैं। इवन आप चाहे तो मुझे वहाँ पे टैग कर सकते हैं अपने आंसर्स के साथ, जो कि ज़्यादा विजिबिलिटी आपको मिल पाएगी, आपके नॉलेज को मिल पाएगी। क्योंकि यहाँ पे सिर्फ मैं ही नहीं बोलना चाहता, मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी अपने आंसर्स दें, आप लोग भी अपनी चीज़ें लोगों के सामने व्यक्त करें। जो सबसे पहला क्वेश्चन मैं ले रहा हूँ वो है टीस्पून। आपको बताना है एक टीस्पून के अंदर हम कितना लिक्विड या कितना सॉलिड डाल सकते हैं या रख सकते हैं। हम लोग रेसिपीज़ में टीस्पून्स का प्रयोग करते हैं तो एक्चुअल में उसके अंदर जो मात्रा होती है, चाहे लिक्विड बोल दीजिए या सॉलिड बोल दीजिए, वो कितनी होती है आपको ये बताना है। इसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन है वो है हमारा इमल्सिफिकेशन। आपको बताना है इमल्सिफिकेशन क्या होता है या किस सॉस को बनाने के लिए हम लोग इमल्सिफिकेशन का यूज़ करते हैं या एक प्रक्रिया क्या है, आपको क्लियर होना चाहिए इमल्सिफिकेशन के बारे में। तीसरा मैं यहाँ क्वेश्चन ले रहा हूँ फ्यूज़न कुजीन। आपको बताना है फ्यूज़न कुजीन क्या होता है। आप लोगों ने इंडियन कुजीन सुना है, आप लोगों ने इंडियन कुजीन के कई सारे सेगमेंट सुने हैं, चाहे वो बंगाली कुजीन हो, महाराष्ट्री कुजीन हो, पंजाबी हो, लखनऊ लखनवी हो, कश्मीरी हो, पर ऐसा ही एक और कुजीन है जिसको कि हम लोग फ्यूज़न कुजीन कहते हैं। आपको फ्यूज़न कुजीन का मतलब क्या है आपको वो समझाना है। आप मिनिमम से मिनिमम शब्द या मैक्सिमम एक से ज़्यादा पैराग्राफ यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आप लोगों के लिए थोड़ा सा ट्रिकी हो सकता है। आपको बताना है कि सैटेलाइट किचन क्या होता है। आप लोगों ने इंडियन किचन सुना होगा, तंदूर का किचन सुना होगा, पंजाबी किचन, चाइनीज़ किचन, पर आपको यहाँ पे बताना है कि सैटेलाइट किचन किसे कहते हैं और सैटेलाइट किचन के जो टर्म है उसका प्रयोग हम लोग कहाँ पे करते हैं। सैटेलाइट किचन हो सकता है कई लोगों के लिए बिल्कुल एक नया शब्द हो, पर कई लोग जानते हो, पर आपको एक प्रॉपर वे में आपको समझाना है, बताना है कि सैटेलाइट किचन हम किसे कहते हैं। उसके बाद मैं ले रहा हूँ ये फूड सेफ्टी के ऊपर क्वेश्चन है जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि बैक्टीरियाज, हम लोगों को पता है बैक्टीरियाज क्या होते हैं। आपको कोई भी चार प्रकार के बैक्टीरिया के नाम बताने हैं। <laughs> हो सकता है आप लोगों को पता हो, पर नहीं पता है तो आप गूगल छानिए, कुछ भी छानिए, आपको फूड सेफ्टी के बारे में पता होना चाहिए। आपको कोई भी चार बैक्टीरिया के नाम बताने हैं।
इसके बाद जो छठा क्वेश्चन मैं ले रहा हूँ वो है हर्ब्स के बारे में। हमने कई सारी हर्ब्स सुनी है, थाइम है, रोज रोज़मेरी है, ऑर्गेनो है, पार्सले है, डिल है, टेरागॉन है, चिरविल है, चाइव्स है, बहुत सारी हर्ब्स आप लोगों ने देखी भी होंगी और अपने किचन्स में इस्तेमाल भी की होंगी। अब यहाँ में आपको हम आपको पता होगा कि हमने हर्ब्स को दो कैटेगरीज में बांट दिया है, soft हर्ब्स और हार्ड हर्ब्स। आपको कोई भी पांच प्रकार की soft हर्ब्स का नाम बताना है, इन सब जो मैंने नाम बताए। अब soft हर्ब्स यही होता है कि उनका खुद का कोई ज़्यादा ज़्यादा कोई फ्लेवर नहीं होता, ज़्यादा कोई खुशबू नहीं होती है। जैसे कि मैं अगर एक सिंपल सा एक एग्जांपल दे दूं कि रोज़मेरी जो कि एक soft हर्ब नहीं है, क्योंकि जो क्योंकि यहाँ पे जो रोज़मेरी का जो फ्लेवर होता है बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होता है। तो आपको कोई भी ऐसी पांच soft हर्ब्स के नाम बताने हैं जो कि आप लोग किचन में यूज़ करते हैं। यहाँ पे आप चाहे तो इंडियन के जो हर्ब्स हैं, इंडियन में जैसे हम लोग बोलते हैं धनिया या हम लोग बोलते हैं अजवाइन, आप उनको भी यूज़ कर सकते हैं। आप सिर्फ कॉन्टिनेंटल तक इस क्वेश्चन को सीमित मत रखिए। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है बुके गार्नी। आप लोगों को बताना है बुके गार्नी के अंदर आप कौन-कौन से इंग्रेडिएंट यूज़ कर सकते हो। बेसिकली आप कोई भी तीन यहाँ पे इंग्रेडिएंट लिख सकते हो कि आप बुके गार्नी के अंदर क्या यूज़ कर रहे हैं। सिंपल क्वेश्चन है, आप लोग ईजिली इसका जवाब दे पाएंगे। जो आठवां और सबसे लास्ट क्वेश्चन है वो है आइसिंग शुगर। आइसिंग शुगर क्या होता है और ये नॉर्मल शुगर हम लोग घर में चाय बनाने के लिए यूज़ करते हैं उसमें और इसमें क्या फ़र्क होता है। तो आइसिंग शुगर और इसमें क्या फ़र्क है या आइसिंग शुगर क्या होती है आप ये भी बता सकते हैं। तो सिंपल से आठ क्वेश्चंस है जिनका कि जो कि मैंने आपसे पूछ लिए। लगभग छः क्वेश्चंस के आंसर आपको यहाँ देने हैं, Instagram पे देने हैं, Whatsapp पे भी आप लोग दे सकते हो, पर मैं बोलना चाहूँगा आपको आप यहाँ या Instagram पे देंगे तो ज़्यादा अच्छी बात है, आप आपकी जो विजिबिलिटी है वो ज़्यादा बढ़ जाती है। उम्मीद करता हूँ आपको ये CULINARY QUIZ अच्छी लग रही होगी, क्योंकि लगी रही है। और आप लोगों से मैं प्रॉमिस करता हूँ कि आप इसी तरीके से अपनी एक्टिविटीज़ को, CULINARY ACTIVITIES को बढ़ाते जाइए और अपने ज्ञान के भंडार को और ज़्यादा विस्तृत रूप से बढ़ाते जाइए। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।